शिक्षा से ही दुनिया की हर मुश्किल से सामना किया जा सकता है। शिक्षा ही एक ऐसी रोशनी है जो दुनिया को जगमग जाती है और इस शिक्षा के क्षेत्र में नन्हे बच्चे जुगनू दुनिया की रोशनी से भरने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। आज कोविड के काल में भी जिला परिषद उच्च प्राथमिक शाला डिफेंस हिंदी के विद्यार्थियों ने हार नहीं मानी है।
पिछले दो हफ्तों से लगातार बाल वाचनालय यह उपक्रम शाला में शुरू है। इसी दौरान 15 अक्टूबर के दिन पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद इनकी जयंती बड़े ही उत्साह से मनाई गई थी। विद्यार्थियों द्वारा स्वयं मौन वाचन लिया गया। उनके द्वारा लिखे गए परिच्छेद को प्रखर वाचन किया गया। बच्चों के साथ साथ उनके पालकों तक को कुछ महान लेखकों की किताबें दी गई। साथ ही विद्यार्थियों के लिए प्रश्न मंजूषा का भी आयोजन किया गया। इसी कार्यक्रम के साथ ही नेशनल हैंड वॉश डे का भी आयोजन किया गया था। इस दौरान बच्चों को बार-बार हाथ धोने और कोविड के शिकंजे से बचने के उपाय योजना भी प्रभारी मुख्याध्यापक प्रियदर्शनी मोंदेकर इन्होंने बताई। साबुन से धोते रहो हाथ, अपने जर्म्स भगाना हो तो, पर 20 सेकंड तक हाथों में अपने साबुन को रहने दो। इस गीत को दोहराते हुए बच्चों ने हैंड वॉश डे मनाया। इस कार्यक्रम को शाला की प्रभारी मुख्य अध्यापक प्रियदर्शनी मोंदेकर, विशेष शिक्षिका प्रिया नंदेश्वर, शालेय व्यवस्थापना समिति की अध्यक्ष शिरीन शेख, करुणा लांडे आदि की उपस्थिति में संपन्न किया गया।